Friend, Assalamu alaikum. Welcome to in my progress through technology channel. Friend, आज का जो टॉपिक है टॉपिक नंबर थर्टी थ्री है। तो आज के टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे कि हम अगर हमारे साथ एक Triangular Shape Bar हो तो उसकी हम वेट किस तरह कैलकुलेट करेंगे। तो आज का टॉपिक बहुत इम्पोर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक देखें। तो चलो शुरू करते हैं। ये हमारे साथ एक Triangular Shape Bar है, इसकी जो ये शेप बनता है, क्रॉस सेक्शन इसका बनता है इस ट्रायंगल का, इसको क्या कहा जाता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल कहा जाता है, जिसके सारे साइड बराबर, यानी टू फीट ये भी है, टू फीट ये भी है, टू फीट ये भी है। और इस बार की जो लेंथ है वो टेन फीट है, जिसको हमने एल से ज़ाहिर किया है। एस इसके साइड है, तो इसका एक शेप है, ठीक है, इसी तरह होता है। अब how will calculate the weight of Triangular Shape Bar, ये क्वेश्चन बन रहा है। अब गिवन डेटा दिया है, लेंथ ऑफ the बार कितना है, टेन फीट है, साइड कितनी है, टू फीट है। इसका साइड जो है हर एक साइड टू टू फीट है, ठीक। अब हम इसको किस तरह कैलकुलेट करेंगे, इसकी जो है ना वेट कैलकुलेशन किस तरह करेंगे, बहुत आसान है। हमें इसका फार्मूला याद होना चाहिए। ये चूँकि राइट एंगल ट्राइंगल नहीं है, ये हमारे साथ इक्विलेटरल ट्राइंगल है। इसको उर्दू में मुसावी उल अज़ला मुसल्लस कहा जाता है। ये टाइप्स अकॉर्डिंग टू साइड के लिहाज से है। ट्राइंगल की नॉर्मली छः अकसाम होते हैं, टाइप्स अकॉर्डिंग टू एंगल्स और types according to sides. Types according to angles तीन अकसाम है और टाइप्स अकॉर्डिंग टू साइड भी तीन अकसाम है। जिस तरह टाइप्स अकॉर्डिंग टू एंगल की अगर आप बात करें तो एक्यूट होता है, ऑब्ट्यूज होता है, राइट होता है, ठीक। तो ये इसकी अकसाम है। और साइड के लिहाज से अगर बात कर लें तो इक्विलेटरल, स्केलिन और जो हमारे साथ थर्ड जो होता है, ठीक है, हाँ थर्ड, थर्ड कौन से टाइप का होता है, इक्विलेटरल होता है, आइसोसेलीज होता है और स्केलिन होता है। तीन टाइप्स की ये हो गए, ठीक है। तो ये उसमें साइड के लिहाज से किस टाइप का है, साइड के लिहाज से कौन सा टाइप है इसमें, तो इसमें ये इक्विलेटरल टाइप है। इक्विलेटरल किसको कहते हैं, मुसावी अल-अज़ला, ऐसा मुसल्लस जिसके साइड तमाम साइड बराबर हो, आपस में बराबर हो, ठीक। अब how will calculate the weight of Triangular Shape Bar, given data दिया है, लेंथ टेन फीट है, साइड टू फीट है। सोल्यूशन हम इसका अगर निकालना चाहे तो किस तरह कैलकुलेट करेंगे, तो पहले इसकी वॉल्यूम कैलकुलेशन करेंगे। वॉल्यूम किसके बराबर होता है, cross sectional area of the triangle shape multiply by लेंथ, यानी Triangular shape का जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है, और इसको लेंथ से हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। अब इसका वॉल्यूम बराबर हो जाएगा, ये पहले क्रॉस सेक्शन एरिया लिखेंगे इस आ, के इक्विलेटरल ट्रायंगल का जो एरिया होता है वो किस फार्मूले से हम फाइंड करते हैं। तो इसका उसके लिए जो हम ज़्यादातर फार्मूला इस्तेमाल करते हैं वो three by four under the root multiply by side square, ये इसके एरिया का फा, फार्मूला है। ठीक, अब चूंकि ये वॉल्यूम है तो वॉल्यूम के साथ डेफिनेटली लेंथ भी मल्टीप्लाई होना चाहिए, तो इधर हमने लेंथ भी मल्टीप्लाई किया है, कितना फीट है, टेन फीट है। तो वॉल्यूम बराबर है three divide by four under the root multiply by two, तो चूंकि ये साइड स्क्वायर है तो टू का हम स्क्वायर लेंगे, मल्टीप्लाई बाय क्या करेंगे, टेन, टेन इसकी लेंथ। अब ये वॉल्यूम बन गया। ठीक, अब which is equal to three by four under the root multiply by two two ज़ार, यानी दो को दो दफ़ा आप क्या करेंगे, इसके ऊपर स्क्वायर है तो दो दफ़ा तो लाजमी बात है, दो एक है तो फिर दो, तो दो दूने चार, मल्टीप्लाई बाय टेन। अब वॉल्यूम बन जाएगा three divide by four under the root से आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट फोर थ्री थ्री आ जाएगा। ठीक, और इससे तो फोर आया, ठीक है यहाँ पे, और ये टेन है तो ten multiply by four, four से फोर्टी आ जाएगा, और forty multiply by zero point four three three से seventeen point three two cubic feet आ जाएगा वॉल्यूम। अब वॉल्यूम तो फाइंड हो गया, अब आगे आसान है। ठीक, तो वेट इसकी वेट कैलकुलेशन किस तरह करेंगे, वेट बराबर है volume multiply by unit weight, तो वेट बराबर है वॉल्यूम कितना है seventeen point three two cubic feet है। अब यूनिट वेट स्टील का कितना होता है, चार सौ नब्बे पाउंड होता है, divide by two point two zero four के ऊपर क्यों डिवाइड करते हैं ताकि ये किस में चेंज हो जाए, ये आपके साथ पाउंड से केजी में चेंज हो जाए। ठीक, अब वेट 17.32 मल्टीप्लाई बाय ये चार सौ नब्बे डिवाइड बाय दो इशारिया दो सिफर चार से आया दो सौ बाईस इशारिया तीन दो के जी आया। ठीक, यानी एक Cubic feet में इतना के जी होता है। ठीक, अब वेट बराबर है, इसको अगर इसके साथ प्रोडक्ट करें दो वैल्यू को तो ये तीन हज़ार आठ सौ पचास इशारिया पाँच आठ के जी टोटल स्टील आ जाएगा। यानी अगर एक बार हो हमारे साथ टू बाई टू इसकी साइड हो, ठीक है, और इसकी लेंथ कितनी हो, टेन फीट हो, तो उस बार का जो वेट होगा, जो वज़न होगा, वो तीन हज़ार आठ सौ पचास, तीन हज़ार आठ सौ पचास इशारिया पाँच आठ के जी होगा। तो फ्रेंड ये था वीडियो का लास्ट। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट बॉक्स में कमेंट और शेयर और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूलें। Thank you so much. अगर कोई मसला हो तो मुझे कमेंट कर दें।